नमस्कार दोस्तों, REMEDY UPDATES चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, भारत में पाई जाने वाली सब्जियों में आलू बहुतायत में पाया जाता है। इसमें गुणों का भंडार होता है। आलू को किसी भी सब्जी में मिलाकर आसानी से बनाया जा सकता है। यह जितना सस्ता मिलता है, उसके विपरीत गुणों का भंडार बहुत ज़्यादा है। आलू में कैल्शियम, लोहा, विटामिन बी तथा फास्फोरस बहुत अधिक मात्रा में होता है। आलू खाते रहने से आपकी रक्त वाहिनियाँ बड़ी आयु तक लचकदार बनी रहती हैं तथा कठोर नहीं होने पाती। इसलिए आलू खाकर लंबी आयु प्राप्त की जा सकती है। आलू में विटामिन बहुत होता है। इसको मीठे दूध में भी मिलाकर पिला, पिया जा सकता है। आलू को छिलके सहित गर्म राख में भूनकर खाना सबसे अधिक गुणकारी होता है, या इसके छिलके सहित पानी में उबालें और गल जाने पर खाएँ। यदि दो तीन आलू उबालकर छिलके सहित थोड़े से दही के साथ खा लिए जाएँ तो यह एक संपूर्ण आहार का काम करता है। आलू से मोटापा नहीं बढ़ता। आलू को तल कर तीखे मसाले, घी आदि लगाकर खाने से जो चिकनाई पेट में जाती है, वह चिकनाई मोटापा बढ़ाती है। आलू को उबाल कर अथवा गर्म रेत या राख में भून कर खाना लाभदायक होता है। आलू के छिलके ज़्यादातर फेंक दिए जाते हैं, जबकि छिलके सहित आलू खाने से ज़्यादा शक्ति मिलती है। जिस पानी में आलू उबाले गए हों, वह पानी न फेंकें, बल्कि इसी पानी से आलू का रस बना लें। इस पानी में मिनरल और विटामिन बहुत होते हैं। आलू पीस कर दबाकर रस निकाल कर एक चम्मच की एक खुराक के हिसाब से चार बार हर दिन में पिएं। बच्चों को भी पिलाएँ, ये कई बीमारियों से बचाता है। कच्चे आलू को चबाकर रस को निगलने से भी बहुत लाभ मिलते हैं। जिन मरीजों के पाचन अंगों में खट्टापन की अधिकता है, खट्टी डकारें आती हैं, वायु अधिक बनती है, उनके लिए गर्म गर्म राख या रेत में भुना हुआ आलू बहुत लाभदायक है। तो आइए दोस्तों जानते हैं आलू के और फायदों के बारे में। कभी कभी चोट लग जाने पर नील पड़ जाती है। नील पड़ी जगह पर कच्चा आलू पीस कर लगाएँ, उससे बहुत फायदा मिलेगा। शरीर पर कहीं जल गया हो, तेज धूप में त्वचा झुलस गई हो, त्वचा पर झुर्रियाँ हो या कोई त्वचा रोग हो, तो कच्चे आलू का रस निकाल कर लगाने से फायदा होता है। भुना हुआ आलू पुरानी कब्ज और आंतड़ियों की सड़ांध को दूर करता है। आलू में पोटेशियम साल्ट होता है जो अम्ल पित्त को रोकता है। चार आलू सेंक लें, फिर उनका छिलका उतार कर नमक मिर्च डालकर हर रोज खाएँ, इससे गठिया ठीक हो जाता है। गुर्दे की पथरी में केवल आलू खाते रहने से लाभ, बहुत लाभ मिलता है। पथरी के रोगियों को केवल आलू खिलाकर और बार बार अधिक पानी पिलाते रहने से गुर्दे की पथरियां और रेत आसानी से निकल जाती है। उच्च रक्तचाप के रोगी को भी आलू खिलाएं तो रक्तचाप के सामान्य होने बनाने में लाभ मिलता है। आलू को पीस कर त्वचा पर मलें तो रंग गोरा हो जाएगा। कच्चा आलू पत्थर पर घिसकर सुबह शाम काजल की तरह लगाने से पाँच पाँच से छः वर्ष पुराना जाला और चार वर्ष तक फूला तीन महीने में ही साफ हो जाता है। आलू का रस दूध पीते बच्चों और बड़े बच्चों को पिलाने से वे मोटे ताजे हो जाते हैं। आलू के रस में शहद मिलाकर भी पिया जा सकता है।
आलूओं में मुर्गे के चूजों जितना प्रोटीन होता है। सूखे आलू में 8.5 प्रतिशत प्रोटीन होता है। आलू का प्रोटीन बूढ़ों के लिए बहुत ही शक्ति देने वाला और बुढ़ापे की कमजोरी को दूर करने वाला होता है। तो दोस्तों, ये थे आलू और आलू के रस के फ़ायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को दोस्तों ज़रूर दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।